नमस्कार दर्शक मित्रों, हुँ दवल पटेल, वल्डिन बोक्स यूटूब चैनल मा आप सव विध्यार्थी मित्रों नूँ खुब-खुब भार्दिक स्वागत करूशू। तो मित्रों, आपड़ी जे चाली रहेली फ्री ओनलाइन बेच जे सिरीज छे यूटूब नी अंदर, येनी अंदर गयुखत नी अंदर आपड़े एक वीडियो लेक्चर ओल्लेडी एक विशाई वीशे, आपड़ों जे चाली रहेयो शे, साइन्स रिलेटेड, अन येनी अ अंदर जोईशकोशो गंता वीशे नी डिटेल चर्चाओ साथे, ते उपरांथ आपड़े साथे-साथे जे मुलबूत राशियो शे के जे बंदायली शे, ये साथे-साथ राशियो ने अपड़े चर्चा करी थी, ते उपरांथ आपड़े अदिस अने सदीस वत्चे नो आपड़े चर्चाओ करी चुके ला, तो आपड़े अवे जे राशियो विशे चर्चाओ करी रिया शे, तो मतलब आपड़े जड़प, वेग, प्रवेग, ये त्रण राशियो ने अपड़े चर्चा करी चुके ला, तो मुलबूत राशियो फरिती आपड़े साथे- करीशु मित्रो तो आयोप छेल्ले सुधी बन्यारे जो खुबज अगत्यनु लेशन आजे आपणे जोवा जाई रहा से जिनी अंदर आपणे दढ़ाने वजन विशे नो तपावत नो आपणे बेदबाव सपष्ट करीशु तद उप्रांत एक खुबज अगत्यनु परिक् दो नो तो आपणे वधू विगत्वार थने आपले समझी इतर ओप्रें जोही अवे सरुवात करिए से आपने पहला डण वजन वच्चे किसे शोख तुबद म lis जेने आपने इंग्लीस मोजें तरीखे ओडखे यह अजिर्छ हे राःत जने आपने कर्याँ मेट तरीके 보के यह शेट फिर मार्था तव्जाले थुर состо सब्दázब इंग्लीश्न अंदर आपने 6 पत्छे 75 ऐसा में च tak Key रास अंवर intrig ने कर्का करें सदीस राशी मा तो वजन ने केम सदीस राशी मा मुख्यों तो ये नी पड़ा पड़े चर्चा करिए चलो वजन कोई पदार्थ नूँ दड़ साहेट किलोग्राम से तो चंद्र उपर दड़ केटलू थाए तो तमारा मगद्नी अंदर तरत विचाराव से के कोई पदार्थ दड़ साहेट किलोग्राम से तो चंद्र उपर छटा भागनू थाए तलेके 10 किलोग्राम थाए तो बिल्कुल खोटू शे मित्रो दड़ एक एवी रासी शे तो दड़ ए अचल रासी शे मतलब दड़ क्यारे बढ़लातू नथी अचल रासी शे अवे जीवन्त जे माध्य अचल रासी शे तो वजन कोना मुझे बढ़ला शे तो वजन गुरुत्वा कर्शन बढ़ मुझब फेरफार थाए शे तो वजन न फेरफार कोना मुझब थाए शे तो गुरुत्वा कर्शन बढ़ मुझब शे मतलब दड़ अने गुरुत्वा कर्शन बढ़ ना मुल्यान कनने गुणाकार ने ज आपड़े वजन कई शे तेनो मतलब कोई व्यक्तिनु वजन आपड़े कईये से साहेट किलोग्राम से तो चंद्र उपर किटला भागनू था है छटा भागनू पण मित्रो वजन नो एकम आपड़े किलोग्राम लखिये शे हकिकत्मा किलोग्राम न थी तो कईयो शे आपड़े जोई है चलो एहां दढ़नी आता साधन न आपड़े स्प्रिंग कांटो तरीके उड़किये शे तमाम कांटाने स्प्रिंग कांटा तरीके उडख्वा माँ शे दढ़नो जे एकम शे मित्रो एकम से किलोग्राम एटले केजी ये ओलेडी आपने चर्चा करी चुकेला शी वजन नो एकम कयोश तो वजन नो एकम कयोश है तो खास याद राग जो मित्रों वजन नो एकम से न्यूटन हवे न्यूटन कयोश है तो वजन माटे नो एक सुत्र शे के डबल्यू बराबर एमजी डबल्यू बराबर मागी खाओ अब डबल्यू क्या होई तो डबल्यू गोवा ना सेंट सबेस्टियन बीचू पर होई कि जया 10 करोड रुपिया संताले लाश है तो डबल्यू नो दढ थाए अने जीनो मतलब दाए ग्रेविटेसनल फोरसीस मतलब ग्रेविटी एतले गुरूत्वा करश्ण बर थाई ओके तो W आपडे कही है तो जने आपडे Maas तरीके ओडखिये जीने आपडे gravity तरीकि और गुरूत्वव प्रवेग आत्वा, गुरुत्वा कर्शां्ड बढ तरीके ओडखिये शी आण डबुआ आपडे कही है जीने यां लकेलू शे Weight तरीके अपडे ओडखिये शी तो दड़नों एकम से किलोग्राम अने गई खत आपने गिदू तो प्रवेग नों एकम प्रवेग एट लेशू तो वेगमा थतो फेरपार तो वेगमा थतो फेरपार ने प्रवेग क्या वाए तो इना प्रती एकम बने लो तो मिटर प्रती सेकंड स्क्वेर गुरुत्व प् असलुन्हेंसे किलोग्राम इंट्टु मिटर प्रती सेकंड स्वेर्श द्रीच नच्डुन। कर्शंड बढ़ मुझब बढ़लाती राशी शे अनेतलात माटे दर्दी साथे गुरुत्वा कर्शंड बढ़ जे मीटर पर सेकंड स्क्वेर एकलात माटे आपने 9.8 यह गणी है शे शूरिय पर 28 गणू शे चंद्रपर चट्टा बागनू शे एम आनी अंदर चेंजी स्था से है दढ़ तो जे शे एज रहाशे नहीना लिदेजी नू वजन जे छट्टा बागनू कई है शे शूरिय पर 28 गणू थाई सके शे पर ने जो एकम शे एकम खास याद राखवा वजन नू एकम न्यूटन छे अवे क्याम शे तो यह जोई आपड़ी के न्यूटन नी गत प्रवेग एटले एप बराबर एम इंटू ए अवे आने समझ जी है कोई पदार जे तो न्यूटन ए एक डोड़ा वाडी सपाटिली दी ती जिनी अंदर मानिलो क्या बोल शे एक किलोग्राम नो दड़ो शे अहिया पने एक किलोग्राम नो दड़ो शे अहिया थी जे ढाल पर जो दड़ समान राखवाम आवेऊ पन जो इना दड़ नी अंदर फिरफार करवाम आवेऊ तो इना प्रवेग नी अंदर फिरफार थाए शे तो इनना मटलब शे कि कोई पदार नूँ बर नक्की करवू हो ये तो इना आधार ना पगनी केटली ताकात वापरी ये दढ़ छे एने आपड़े गणी शूँ अने केटला प्रवेग थी ये दढ़ो गयो शे इप्रवेग नू मुल्यांकन आपड़े गोती शूँ एटला आपनने ओटोमेटिकली शे के रोनाल्डो ना पगमा थी केटलू बल लगाड़ वमा आवी शे नू आपड़न मुल्यांक आपन मड़ी जेके शे तो आ सुत्र साबीत कोने करीतु तो नूटन द्वारा आ सुत्र नी साबीती अपड़े तो ये सुत्र तो एफ बराबर एमे अना सुत्र नी अंदर तमई जुई शको शो या दढ़ शे एटले प्रवेग शे तो दढ़ आने प्रवेग नोजी आप्पम आवेलो शे तो नूटन एना नाम उपर थिया एकम आपेलो तो आज एकम सेम टू सेम एकम कोना जी हो शे तो वजन जी हो शे तो याद राग जो मित्रों कि वजन अने बढ़नों एकम क्यों से सिमिलियर शे पर बनने एक समान जे नई एकम सिमिलियर शे पर बनने जुदू जुदू शे बढ़ कोई दिशा आधारित लगावा मों आपड़े आवे शे जारे वजन शे ये प्रुत्वी कोई पणपदार शे एना केंदर तरफ एने वस्तुने जे केंदर तरफ गमन करे शे एना आधारित जोवा मडती रासी शे बाई तो आयो तमने क्याल आशी जोवा मड़े शे बित्रो चलो तो वे आनू कदा तमने वजन नू पारिमानिक सुत्र पूछे वजन नू पारिमानिक सुत्र जणावो चलो तो जे विद्यार्थी मित्रो विडियो निहाडी रे आशो जोई रे आशो तेरा हलना समय तो मित्रो आपारिमानिक सुत्र तमें वहां चो शो तो प्याला वीडियो ने श्टॉप करो तमें वीचारों कि आनू पारिमानिक सुत्रशू बनी शकेश प्याला तो वजन नो तमने एकम खबर वही जोई हो अहीं आपणे वजन ना एकम नी वात करी के किलोग्राम इंटू मिटर पर सेकंड स्क्वेर आईन सेकंड एकले समझ तो पारिमानिक सुत्रशन येंदर आपणे उप्योग करीशू MLT नो कोनो उप्योग करीशू MLT MLT नो मतलब सुता है M-nО मतलब थाए मास, गयल नो मतलब थाए लेंथ, एंड टी नो मतलब थाए टाइम MLT नी अंदर आपड़े M एटले मास, L एटले लेंध और T4 टाइम तो यहां आपड़े प्याला M लखीशू, B जो L लखीशू और T लखीशू अवे तमारी नजर समक्स चीत्र शे, तो नजर समक्स चीत्र शे तमने ख्याल आवी गियो होशे कानू पारिमाणिक सुत्रशू बनतु आई चलो मास, एटले किलोग्राम, चलो किलोग्राम केटला शे तो एक कज छे, तो यहां आपड़े गात मुखीशू, एना माथे एक मुखीशू, चलो यहां मेटर, गुणाकार नी अंदर छे, मेटर पण केटला शे, तो एक शे, तो आना माथे आपड़े एक मुखीशू, अह वह श्वाद आतकर मातायास, ऊपर हम एंप मीं वह वाद ऑल औरिक वह पारिमानिक शुट्रां के लिखेश्य T-2 थाई शे मित्रों तो खास आवा पारिमानिक सुत्रों शे तो केटलूग पारिमानिक सुत्र हुँ तमने आपूशु तमे जो तो ये पारिमानिक सुत्र आहानू कोमेंट बोक्स तिंदर कया विद्यार्थी मित्रों नू बिल्कुल सचोट पारिमानिक सुत्र आवे शे त सार्वत्रिक अचणांग जिने आपड़े कैपिटल जी तरीके ओड़किये शे आ कैपिटल जी गुरुत्वा कर्षन बढ़ने आपड़े स्मोल जी कहता अन्य गुरुत्वा कर्षन नो जे सार्वत्रिक अचणांग शे ने आपड़े कैपिटल जी तरीके ओड़किये तो आ गुरुत्वा कर्षण नो सार्वत्री कचणां कैपिटल जी नो पारिमानिक सुत्र मने कॉमेट करो। प्याला तो आने ये युनिट आवळवा जोलू। तो युनिट ये पण हुँ लखी दूका आनू मुल्य केटलू शे। तो कैपिटल जी नो जे मुल्य शे। 6.67 गुणयां दस्ती माइनस अग्यार गाद न्यूटन मिटर स्क्वेर पर किलो ग्राम स्क्वेर। खास जो जो गुरुत्वा कर्षण नो सार्वत्री कचणां का कैपिटल जी नी जे सोध करे लीजे। ये सोध करे लीजे हैंडरी केवेंडिश। हैंडरी केमेंडिश द्वारा गुरुत्वा कर्षण ना सार्वत्री कचणां नी मतलबा आचणां प्रम्मान ना कोई पन खुणने केवो शे समान जोवा मड़ेश। आनू इनिट शे न्यूटन मिटर स्क्वेर पर किलो ग्राम स्क्वेर। आ यूनिट आधारी तेनू मने पारिमानिक सुत्र कॉमेंट बोक्स नी अंदर कॉमेंट करो मित्र हों। तो आधारी नवा लेसं तरफ आपणे आगडवद्धी आएक माहिती थी तो दल ने वजन वच्चे नो थोड़ो बेद क्लियर करें आपणे। अवे बीजानबर नी जे माहिती शे खुबज अगत्य नी शे मित्रों। परिक्सा लक्सी में तमनी एडवांस मा कई चुके थो। त परिक्सा लक्सी आम आईती परिक्सामें वधू पड़ती जुवा मळें जे। अने यह से तापमान। चलो, तापमान जेना अपळगे ठेंपरेचर तरीके उड़किये शे, तापमान विशे आपणे दिव क सर्विशेस चरचाहücke करीए. चलो तो तापमान रासी जे ए अदिस रासी ये थी पड़ तापमान ना जे युनिट जे युनिट नी अंदर जे SI unit तरीके आपने तापमान स्विकार लो जे एसे Kelvin तो आपड़े युनिट कन्वर्जेशन परिक्सानी अंदर most important जे तो युनिट कन्वर्जेशन नी आपड़े ली चर्चा करिये तो प्यालू युनिट कन्वर्जेशन जे Celsius नू Kelvin मा रुपांतर चलो Celsius नू Kelvin नी अंदर रुपांतर थती जे प्रक्रिया आओशे परिक्सानी अंदर आवा नॉर्मली उदारण तो पुछेच्छे बाई चलो तो आवे जोईए अईया साथे साथे तमारा जन्रल नोलेज माटे अईया स्पेलिंग पनू लोकूशो Celsius C-E-L-S-I-U-S and Kelvin नो जे स्पेलिंग जे Kelvin चलो आवे जोईए तो Celsius नो जे Kelvin मा रुपांतर थती प्रक्रिया आजे 0 degree Celsius is equal to बसोने 13 Kelvin था बसोने 13.6 Kelvin जे पनि आपड़े 0 degree Celsius बराबर बसोने 13 Kelvin आ मुल्य तमारे गोखी मारवानो 0 degree Celsius बराबर किटला Kelvin था है तो बसोने 13 Kelvin था है फिक्स है आ मुल्य आ मुल्य चैंज था से नई भाई अवे आम काई जिन थी कि 1 degree Celsius ने जो Kelvin मा रुपांतर थत करवा हो है तो 1 plus बसोने 13 मतलब बसोने चुमबो 13 Kelvin था है M 25 degree Celsius ने Kelvin मा रुपांतर करवा हो है तो 25 plus बसोने 13 मतलब बसोने 28 Kelvin था है जलो तहीं 25 degree Celsius Kelvin मा रुपांतर करवा है तो मेरी ना किशो एज रितना जो तमने माइनस 25 degree Celsius के तो तमारे शू करवान तो बस एज किम्मत लखवान एक माइनस 25 प्लस बसोने 13 तो मतलब बहाँ माइनस चीन हाशे अई याँ प्लस चीन हाशे तो बसो 13 मती 25 दा है यटले किम्मत वदे बसोने 48 Kelvin तो खास बाबत चे प्लस होई तो मुल्य ना आपड़े उमेरी शू माइनस मुल्य हाशे तो ये नियंदर थी बात करी शू प्र माइनस मुल्य बाद करवा आरीती बात ना करूं मित्रो के गणा एम करे बसो 13 ओच्छा 25 तो आकाउंस चुटो था ये प्लस 3000 तो बसो ने तौत दे तो मतलब आतो बसो अठाणू केल्विन थी तो आ मुल्य मा कोई तफावत तो आवे ने मित्रो तो खास बाबत माइनस बाद करूं मतलब जे चिनिय होशे एम ना मेने बाद करी नाखानू मुल्य जे तो या Celsius तो Kelvin मा तो एक दम ही जी चे मित्रो के Celsius तो Kelvin मा रूपांतर 0 degree Celsius बराबर बसों 13 Kelvin प्लस होई तो मेरी शू माइनस होई तो बाद करी शू Kelvin नू Celsius मा रूपांतर किया तो बसों 13 प्लस करे था तो Kelvin नू Celsius मा रूपांतर किया जेंके 208 Kelvin बराबर केटला डिगरी Celsius तो बसों 13 पज से आबाजू आवी जेशे 208 मती बसों 13 बाद तसे डले पाचा फरीती 25 तो Celsius तो Kelvin मा बसों 13 प्लस करी शू Kelvin नू Celsius मा बसों 13 आपड़े बाद करी शू तो मुल्य आतू Celsius नू Kelvin मा रूपांतर चलो आबाबत नू खास ध्यान डाकोनू बिजानपर नू यूनिट कनवर जेसंचे ए पने एकदम इजी शे Celsius नू रूमर मा रूपांतर Celsius नू रूमर नी अंदर तो गणा विद्यार्थी मित्रों ने रूमर कदाच फर्स्ट टाइम सांभडता है हो बनी शकेश तो खास मित्रों याद राकोनू के Celsius नू जे रूमर मा रूपांतर करवानी आपड़े बाबत निवाद करियेशे तो यहाँ आनू जे मुल्य हशे के 0 degree Celsius बराबर 4 by 5 रूमर परिक्सानी अंदर सिद्धू आरितना ओप्सन मा पुछायलो प्रश्टन से पड़ आपणने ख्यालत ना थी के टेंप्रेचर नो पण एक एकम से रूमर रेडियेशन मेजर करवा माटे वपरातो एक यूनिट से रूमर तो 0 degree Celsius बराबर 4 by 5 रूमर 4 by 5 नो मतलब सु था है 8,45 येनो मतलब बीजी बासामा को तो 0.8 रूमर 0.8 रूमर अवे जे पन एक डिगरी Celsius स्वरी अहिया बाई मिश्टेक आपड़े 0 लख्यू शे तो 0 degree ये नथी मुल्यांकन अहिया 1 degree Celsius से मुल्यांकन शे एक डिगरी Celsius बराबर 4 by 5 रूमर शे तो 0.8 रूमर था है अवे तमने 40 डिगरी Celsius बराबर खाले जे गया रूमर के तो तमारे शू करवानू काई नहीं करवानू 40 multiply 4 by 5 अथवा तो 0.8 तो 5 चे 8 अने 8 चोग ने 32 रूमर तमारे रूमर सोधवाना से तो Celsius ना मुल्य ने 4 by 5 वड़े गुणीशू अथवा तो 0.8 वड़े गुणीशू फरिती विद्यार्थी मित्रो एक डिगरी Celsius बराबर 4 by 5 रूमर अथवा तो 0.8 रूमर हवे 2 डिगरी के तो 2 डिगरी 2 गुणे 0.8 करो तो 1.6 थाई गया 3 डिगरी के तो 8 तरी चोवी 2.4 रूमर थाई गया 4 डिगरी के 8 चोग ने 32.2 रूमर थाई गया मतलग तमारे ने 0.8 गुण अथवा तो 4 by 5 वड़े गुणीशू जे Celsius तो मुल्य आपे लूशे ए मुल्य ने 4 भागया 5 वड़े गुणवाना आप अब आप नूखास ध्यान आखवानू अवे रूमर के तो Celsius मुण कनवट के तो या 5 by 4 थाई अब परिक्सान यंदर उन्दू लखी जीदू है क्या आरी बराबर 5 by 4 डिगरी Celsius तो बिल्कुल साथ हूशे कि तो 4 by 5 पिली बाजू जाए डिगरी Celsius लखे नो मटलब सुधाई गयो कि आगड़ एक होई तोज ए डिगरी Celsius लखी सकाई शे तो खास पहिया बीजो एक नानो अम्थो दाकलो जो ए Celsius तो रूमर मा रूपांतर अवे त्रीजू शे ए मोस्ट आइम पीशे न परिक्सान यंदर सव थी वदू पुछातू यूनीट कन्वरजेशन अने अवे खास ध्यान डाक जो ए त्रीजानबनो जे यूनीट कन्वरजेशन से एक है उशे तो Celsius नू फेरन हिट मा रूपांतर Celsius नू फेरन हिट नी अंदर रूपांतर करवानी जे प्रक्रिया शे ये परिक्सा माटी Most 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 IMP तो वे खास मित्रों यहां उपर हूँ एक स्पेलिंग लखी रहे शूँ फेरन हिट नो ये फेरन हिट नो स्पेलिंग परिक्सा नी इंदर पूछाए लो शे तो खास याद राग जो फेरन हिट F-A-H-R-E-N H-E-I-T आँ हिट नो वेक्ति नो नाम नी अंदर हिट नहीं जोवा मळे तो याँ फेरन हिट नो स्पेलिंग परिक्सा माटी पने इटलो अगत्य नो बने शे चलोवे जोई सिससियदी ता याढ़ी किbenत करें सेरonde रूम सेसिट अफ़िए सी था है hai this सुछ नबर से गविए क्यों से स्टेर नीचर ने तबीए जरय मुल्यांकन कändern तो मुल्यांकन से 0 डिग्री सेलश्यस बराबर 32 डिग्री फेरनहेट चलो। तो युँ मुल्यांकं जे मित्रो, 0 degree Celsius बराबर 32 degree Fahrenheit, अवे, Fahrenheit सोधवा माटे नुजे सुत्र जे, कि degree fair knit आपणे सोधवा शे तो degree Celsius ने जेम के आपणे पिलाना किटला वड़े गुणा है था 4 by 5 वड़े गुणा है था तो ही आपणे किटला वड़े गुणा है था तो 1.8 अटार भागया 10 अथवा तो 9 भागया 5 गुणा है फरीदी डिग्री फेर नेट्टू मुल्य सो दूशे तो डिग्री सेल्सियस ता मुल्य ने 9 भाग्या पांचे गुणवा नाशे प्लास एमा 32 उमेरीशू प्लास एनी अंदर आपने एड केटला करीशू 32 एड करीशू अवे 9 भाग्या पांच एटने तमने ख्याल अचेक बै के 9 भाग्या पांच नू मुल्यांकन केटलू था 1.8 अडार पंज्या नेव तो 1.8 गुणवा 9 भाग्या पांचे गुणवा अब 10 मुल्यांकन समान चे अडार भाग्या 10 लखू के पच्छी 9 भाग्या 5 लखू के सेलसियस न मुल्याने नव भागया पांच वड़े गुणी शो प्लस एमां 32 उमेरीश वां 32 बुली गया तो दाकलो खोटों चलो तो जो है आपड़े के एक डिगरी सेलसियस बराबर खाली जिग्या डिग्री फेरनेट था मतलब सूथियो तो अपने यह सरच शो के डिगरी क केटला वड़े गुणवाना नौ भागया पांच नहीं जग्या यह एक शेट ले केटला मुखी दौशू एक पॉइंट आट अन पांच-छड केटला यह एड करू तो बत्रिस हूं यह एड करीश तो यह नो मट्रब त्यों 1.8 प्लस बत्रिस बत्रिस ने एक त्रिस पॉइंट आट डिग्री फेर निट यह नू गुल्यत है पड़ावे जो तवे परिक्सानी अंदर एक डिग्री सेल्सियस ना सिधा त्रिस डिग्री फेर निट लखी ना आवे तो बिल्कुल दाखलो पाउच डिग्री सेल्सियस तो 5 डिग्री सेल्सियस ने आपड़े फेर निटमों कनबड करवा जे तो पाउच ने केटला वड़े गूनी है नव बागया 5 यह प्लस बत्रिस अत्वा तो एक प्वांट आठे गुळी है चला हिया पाउच पांच बत्रिस अदिग्री बध् फरिदे यहां ध्यान दाग जो के डिगरी सेल्सियस ना मुल्य जेशे यहने आपने फेरनिट मा रुपांतर करुआ तो 0 डिगरी सेल्सियस ने 0 डिगरी सेल्सियस नू मुल्य शे 32 डिगरी फेरनिट पड़ आगण जे जू जे मुल्य आपने मेडवू हुआ है तो यह मुल्य दिगरी सेल्सियस ना मुल्य ने नौ भागया पांच वड़े गुणीशू प्लस एनी अंदर बत्रीस उमेरवानू भुलवू नाए बिल्कुल जो बुली गया तो मुल्या खोटू पड़से खास बाबत नू याद राखवानू चलो हवे जो ये जैंके आपड़े वात करीए अपणा सरीण नू जे सामन्यत आपमांच हे किट्लू जे तो ख्याल चेक बई साड़ त्रिश डिगरी सेल्सियस से है तो हाँ साड़ त्रिश डिगरी सेल्सियस ना मुल्यों ने अपड़े फेर निटने अंदर कन्वर्ट तो स्वाबाईक वस्थी। शऑ अपणि सुगीदू साठ तरीस ने 9 भागया 5 गुण गुण अत्वा तो 1.8 गुण प्लस 32 सुमेरो तो स्वाबाईक वस्थी। तो साठ तरीस नो गडियो अपनना वड़ित लेजंगा पातरीदू 60 यावा बदा जी unit conversion चे तने परीक्षान अंदर सरड ताती शिख्या आशो के मानिलो के तमने समझाव माट्री नी बाबाच्चे बाई के 1.8 ने तमें अडार भागया आपने 10 गीदा अडार भागया 10 एट लेशू तो 20 ओचा बे भागया 10 आऊ अपने गनितनी अंदर करता द तो बस आपने स्थीति है जपना ये के 372 चुम्बो तेर तो 372 चुम्बो तेर केटला त्या साथ्चो ने चालिस तैग्या पाच्छड सुन्नी अति मुकी जी थी फरी ती 372 चुम्बो तेर तो चुम्बो तेर आपने नियंदर थी बाद करी शू नीचे भागया कर्म 10 से स्वाबाई कौस्तु शें 4 ने बुली जाओ यह चार नी जगया प्ले 0 माने ले परसी 4 बात करी ए साचो 40 मती 33 बात करी ए तो चालिस जाए तो 700 वद्या अजू त्रीस बात करवाना 700 मती 30 बात करे तो शस्षो ने सित्तिर वद्या किटला बात करी शो विध चार बात करी श ससो सित्यर मती चार बात तरी येटले ससो ने सासट वद्या अने ससो सासट वाग्या दोस अता इले पॉइंट का पिली दो इले सासट पॉइंट छो थाई गिया प्लोस बत तरीस साहट ने तरीस नेवू चान बे आट एटले टोटल आकडो थाई गियो अठाणु पॉइंट चो डिगरी फेरनेट परिक्सानी अंदर गणी वखत पुछाई चुक्यालू मुल्य शे के मनुष्यना सरिन्नू सामनने तापमान फेरनेट ना मुल्यमों जणा तो फेरनेट नू मुल्य शे 98.6 डिगरी फेरनेट शे जो तमने याद नो आवे तो स्वाबाई कोस्तू शे आपने साड़त्रिस डिगरी तो याद चेन बहें तो आँ साड़त्रिस डिगरी नो अपने कन्वर्ट करता सिखवू पड़ से तो कन्वर्ट मा एक दम इजी शे कोईपणना सेल्सियस ना मुल्य ने नौ पागय पाचे अत्वा तो एक पॉइंट आठे गुणो प्लस बत्री सुमेरो आ पेटरन चेंज थवी जो ये नई खास बबत नू ध्यान राखवानू हवे जे लखूश हुए त्रणे त्रण दाकला जे परिक्सा लक्षी शे केवा शे अगत्य नाशें तो अवे त्रण दाकला विशे अपने चर्चा करिये जन्नली शे परिक्साना त्रणे त्रण स्टेटमेंट ए परिक्सानी इंदर पूछाई चुकेला शे पेला स्टेट अने फेरन हिट ना मुल्यो समान होई छी किटला डिगरी ताप माने सेल्सियस अने फेरन हिट ना मुल्यो समान जवाब मड़े शे मित्रो सेल्सियस ना मुल्यो समान होई सकते ना इकारण के पाछड प्लस थाई यहां गुणाकार थाई तेनों मतलब शेका आये हूँ बुल्यो जुए कि जे माइनस है अने जेना काण या माइनस मुल्यो पाछड ना मुल्यो सेल्सियस बरबर होऊ जोई है तो सवाबाई कोस्तू शेका आ मुल्यो तमारे सिधो आंसर माइनस तमें दसलो पची माइनस वीश्ट लो त्रीश्ट लो आउँ करवा जाओ यह ना करता बेटर शे चार ओप्शन आपे लाओ होए चार ओप्शन मों तमने लागतू सेल्सियस बरबर चालेश डिगरी फैरनेट था है माइनस चालिश डिगरी दिगरी सेल्सियस इज इगोल टू माइनस 40 डिगरी फैरनेट था है वे जो हो आपने परीती एकम कन्वर्जेशन गया माइनस 40 गुण यहां प्लस बद रीज तो वह अपने अडार आनू गड़ी यह तो स्वाबाई घ्ष्तु आवड़ ओज़ियो अडार ंटके यह अपने माइनस बधत्रेश कें यह तो यह अडार भागे दस करना को सुन्न्ने उड़ी जाए अडार चौक ने तो आंसर पन तम ने याद ओ गो जोई है कि ट्ला डिगरी एत जोई से उन्य फैर्डनित ना मुल्य बनने समान हो यह तो बनने समान तरहँ टू..... से माइननस चालिस हास याद रग जो परिक्सामा पुछालू स्टेट्मेंट से परिक्सामा आ श्टेट्मेंट सीधा परिक्सानी अंदर जोगा मरसे हावे बिजाद आखलानी वाद करिये ये पन खुबज अगत्यों नो शे परिक्सादक्ष्ण बे प्रवाहियोना ताप्तमान वच्चेनो तपावद 25 केल्विन होय तो तेनू फेरन हिटमा मुल्यशो दो हावे था एक साहिब तम्ये तो सिख्वाड़ियो Celsius नू Kelvin मा बिजो सिख्वाड़ियो Celsius नू फेरनेट मा हवे मुल्य आपि रोशे Kelvin ने Kelvin नुँ मुल्य सोधवानु उशे शरनेट मों तो आपण एडवांस मों चर्चाओ करी चुक यह ता पन यह चर्चाओ खास बभद्यान डग जो कि मित्र आपने कि pro क्याविन की घुट क्याविन अरोपा अंतर ज़िरो डिरी सेल्सेश equivalent व्रक बसोने तोत्यर केलवीन ने बसो तोत्यर केलविन घुट यह तो बात कर आपड़े जनली विद्यार्थी मित्रों आहिं आपड़े ऊकरिए कि 25 ऑचा बसोने तुवत्यर करिए तो तमने ख्यालत चेक बाई बात कर वा ना था है तो माइनस बसोने अड़तालीस डिग्री से ल्स है अविव विद्यार्थी सुकर चे माइनस 248 गुणया 1.8 करे प्लस 32 करे फाइनली जी आंसर इने मरसे आंसर आपड़े गुणाकार करवो नथी पन क्यम नथी करवो तेनी पाचन नू कारण से कि आ रितेज विद्यार्थी थाप खई जाए शे ने पोता नू समय बर्बात करे श्मित्र तो आज ये पैटर्ण चे तद्दन खोटी शे क्यम खोटी शे तो आपड़े एने एक वार प्रूफ करिये अपड़े ने एक वार समझे क्याम नू थाए तो एक कजवार आई याद राखी दो एक कजवार बिल्कूल केरफुली ध्यान राको तो परिक्सान इंदर वारे गड ये आवा प्रश्णों आव से तो तकलिफ नहीं पड़े अहीं आमे ब्ये प्रवाईयो वच्चे नो अने स्टेटमेंट मों लखेलू शे तफावत याद रख जो किटलो आपिलो शे 25 केल्विन तो आपड़े 25 डिगरी सेल्सियस बराबर किटला केल्विन था है तो 25 प्लस बसोने तो 13 वराबर सोने अठाणू किल्विन अन बिजू होतू 0 डिगरी सेल्सिस पराबर किटला केल्विन तो सबाइक वस्त ìसोने तो 13 केल्विन अवय याँ बंयनों हुशू लखुशू तपावत् cal Casa द्यान डाग जुमित्रों बंयनो 25 मती 0 जाये तो 25 डिगरी सेल्स सेल्सियस काल सब्सक्राइब क्या वाई Kelvin आपि वाई तो एज Celsius नो तफावत क्या वाई तो प्रूप तमारी नजर समख्षे का आपणे 25 डिगरी ना Kelvin बसो ठाणो और 0 डिगरी तो तो गमेते लेएलो मित्रो तमें गमेते Celsius ने Kelvin में कन्वर्ट करो और पची Celsius तो तफावत लो और Kelvin नो तफावत लो क्यारे एं मुल्य तफावत बढ़ला से नहीं तो यहनों मतलब से के 25 डिगरी Celsius वहाई के 25 Kelvin तफावत ना मुल्य शमान त्या माटे तफावत समानों होवाना कारणे 25 Kelvin बराबर 25 डिगरी Celsius गुणाकार ना पहावत तो नव एक पॉइंट आट नी जग्या अपने सु करीशू, एक पॉइंट आट नी जग्या आपने नव भागया पांच मुक्ये जिनाकाराने सरडता थी तमें बागी शको, तो 25 गुणा कार परवो पच्छी भागा कार करो, गुणाकार बागा का पच्छी पच्छी सरवाड़ों करो, ने तर जो पहला तमे आनो सरवाड़ों करें आनी अंदर तो लोचा लापसी आपने घ्यालत छे, अवे पांच ये आपने भागू डाड़िये तो 5, 9, 5, 45, 45, 45, 45, 42, तो फाइनल आंसर आपड़ों बने से, सित्तियो तेर डिग्री फ आतो थो, तो आपड़ों जवाब चेंज थी जातो थो, 423 point something minus मा आपड़ों जवाब मड़े शे, तो ए पैटरंट छे, खास बाबत भुली जाजो, और यहां खास एक याद राग जो, कि सेल्सियस नोट तरीके लखुए तो लखी नाखो मित्रो, सेल्सियस अने केल्विन मुल्यों नो तफावत हर हम्मेशा समान होई शे, यह क्यारे बढ़ला तो न थी, चलो, 305 नोजे दाखलों शे, ए मोस्ट, मोस्ट, मोस्ट इंपोर्टन शे, परिक सानी द्रस्की यह 3G पैटरंट आपड़े जोई रिया शे, चलो, 3G पैटरंट कई रीतना पूछाए, कि कोई भे प्रवाहिना तापमान वच्चे नो तफावत अधार डिगरी फैर निट होई, तथा, एक प्रवाहिनू तापमान, एक सोने अग्यार डिगरी सेल्सियस होई, तो, बिजा प्रवाहिनू तापमान शोधों, चलो, एक प्रवाहिनू तापमान शे, एक सोने अग्यार डिगरी सेल्सियस, तो, बिजा प्रवाहिनू तापमान सोधों, तो, आपड़े डाखलाने अंदर, आपले ओप्शन जोई होई शोगए, क tecnología, कि ओप्शन A for 101 ने एक डिगरी सेल्सियस, option B for 103 degree Celsius option C for 108 degree Celsius and option D for 108 degree Celsius चलो, आर इतना विजा प्रवाई ना तापमान ना option आपके ला हो है अहीं आपड़े एक लाभी प्रोसेस था है लाभी केमनी प्रोसेस था है तो बेह प्रवाई ना तापमान वच्ची नो तफावत किटलो आपके हो शे अटार degree fair net आपके लो शे एक प्रवाई नो तापमान आपके शे 101 degree Celsius तो अवे विद्यार्थी मित्र जनल इसू करशे 101 degree Celsius नो रूपांतर fair net मा करवो पड़े fair net मा रूपांतर थ्या पच्ची जो भई fair net मा रूपांतर थ्या पच्ची आ तफावत का तो इन्दर उमेरो हो पड़े का तो इंधर मा थी भात करो हो पड़े अईया में तमने Kelvin नो तफावत समान गिदे दो fair net ना तफावत ना मुल्यो क्यारे समान हसे आनि एकजामपल तरीके जोइलो एकजामपल तरीके fair net ना तफावत्या मुल्यों क्यारे समान होता, नथी, मनलों के 10 डिगरी सेल्सियस हुए, तो 10 गुणया 1.8 फ्लस बत्रेस, तो आडार प्लस बत्रेस बराबर 50 डिगरी फ्यार निट थाई, 10 डिगरी सेल्सियस था, फ्यार निट में कन्वर्ट करूं तो केटला थाषे? 50 थाए 5 डिगरी सेल्सियस था तो 5 गुणया 1.8 प्लस बत्रिस अडार बंचा नियो 9 प्लस बत्रिस बराबर 41 डिगरी फ्यर्निट थाए अहिया तफावत्तियो 5 डिगरी सेल्सियस अहिया तफावत्तियो 9 डिगरी फ्यर्निट यहनो मतलब शे किया आरे पन सेल्सियस ने फेरनेट नो तफावत समान ओतो न थी पना तफावत ना कारणे क्योड मुटु काम ताई यह जो ही है पर प्याला आखलो ओरीदनल कही रीती प्याटन थी गणा है यह नहीं आपड़े इकवार चर्चा करिये जमके 111 डिगरी सेल् समान तुमा करे आप लिग्साहें इसल्सियस न आपड़े रूपाउन्त्र सामा करीए और आप सेख्लपेरे लिग्साओं-झालर्वे पाणित-द्दी करें तो आएक प्रोसीजर था एक खुब लामी था है यहना करता बेटर एक आपणे मस्त मजानी प्रोसीजर अहीं एक सोधेली शे अवे यह सोधेली प्रोसीजर कही शे तो आहीं तम्हें बोड उपर जोई शको शो में यहां तमने तफावतना मुल्य आपी दिदेला शे अवे आ गुण यहां एक प्लास बद्रीस आमना हम आपड़े बात करिये कि 5 गुण यह मैं बात्रीस प्लास नी जग्ज्जे आवे इस्टाहिजज़ किया माइनस के तो काउच मुखु तौइ प्लस थाया, अन्य काउच सोड़ी प्लस नुध है, πम्या रादत प्लस थाया प्लस थायाकण मुल्य कुरेशु सब्सकी मुल्य क्वहला, न ये πौण मुल्य caucus क्योंонец अवे स्वाबाई क्वस्तूशे कहिया तो वद्यूशू ते 10 गुणया 1.8 ओचा 5 गुणया 1.8 ते नो मतलब यह मधी कॉमंट शू 1.8 तो कॉंशने अंदर वद्या 10 ओचा 5 तो विध्यार्जी मित्रों यहां एक दम इजी सरल रिच्छे के सेल्सियस नो जे तफावत आवत हो है यहने फक्त गुणवानू के टलाए हो है 1.8 और 1.8 गुणता सिद्धे सिदो तफावत कोनो मड़ी जाए फेरन हिट नो तफावत मड़े आ एक्जाम्पल नजर समक्षे तमारा आपड़े यह आख्या खू पद मुक्यू एमा ते गिदुक बत्रिष्ट नी किमत नी वेल्यू तन थी तफावतमा, आम वेल्यू मुटीश, पर तफावत ना मुल्यामा बत्रिष्ट नी कोई वेल्यू जे, ना एकार के एकमा प्लस थाए तो एकमा मायनस, बन्ने मा कॉमन सूत है ક્ષુલુ કેશ્હડુલ્ણ પરેગ્લેજું કેચ્રાવેજ ટુદીં પેકે તો આથાવતાથતો લીં ખેકેચેકેજો तो हवे आपड़े option उपरती वाद करिए, तो option उपरती केम नीवाद थाए, तो ही या थोड़े एक वर आपड़े erase करी नाखियानू, हवे या तमें जोईशकोषक एक option नूँ मुल्ले 111 शे, तो चलो मनें को, 101 जाए, तो या 10 डिगरी सेल्सियस नो तफावत लखूँछू, रकम नू आपड़े लू मुल्ले अने, option ना आपड़ेला मुळ्योन फूलकिरे अशो तफावत, 101 मती 103 जाए, तो किटला वध्या 8 डिगरी सेल्सियस, 101 मती 108 जाए, तो वध्या 3 डिगरी सेल्सियस, 108 मती 100 अग्यार जाए इटले वध्या 7 डिगरी सेल्सियस, चलो, हवे आपने 100 गितुतू के तफावत्त मुल्य तो ये मुल्य ने आपने गुणाकार केटलाए करवानों, तो दरेक ने गुणाकार करीशू आपने 1.8, केटलाए गुणाकार करीशू, 1.8, तो 1.8 गुणया साथ करिये, तो 126 इटले 12.6 डिगरी फेरनेट नो तफावत मढ़ेँ, अडार अट्टा एक सो चुम्बाली इटले 14.4 डिगरी फेरनेट नो तफावत मढ़ेँ, तो ये आ तफावत नो मुल्य औने आ तफावत ना मुल्य केवाद ये खाईशे, बिल्कूल समान देखाईशे, येनो मतलब साचो आंसर कयो बनेशे, ये बनेशे, तो म सेल्सियस ना मुल्य नो तफावत सो तो एक पॉइंट आठे गुणो, एकले सिद्धे सिद्धू फेरनेट नो मुल्य मढ़ी जाये, ये आज एक प्रोसेजर चे परेक्सानी द्रष्टी ये दाखलो गणी शे तो गणा बुदो लामो थाईशे मित्रो, तो आपने दाखला मुल्य मा बत्रिष्ट नी कोई वेल्यू चे नै, तो आए हो तमने आ त्रणे त्रण प्रेटरन चे परिक्सानी द्रष्टी एटलीच अगत्य नी चे तो तमे समझी गया शमित्रो, तो आगणे एक आपने बिजा एक अवे टोपिक तरप आगण वदी शो, तो अहीं आपन प्रेशर तरीके उडखियेश, चलो, तो जनलीचे दबाण माप्पा माटे आपणे शानो उप्योग करियेशे, तो वाताणनू दबाण माप्पा माटे बेरो मिटर, और आपने रुदिर नू दबाण माप्पा माटे आपणे वाप्योग करियेशे, तो दबाण माप्पा अब अबत नू ध्यान नाकवानू चलो एना पची दबाण नो SI1 जनावो तो दबाण नो SI1 से पास्कल बेज पास्कल द्वारा जे सोध तहले लीशे एटला जमाटे दबाण नो SI1 वप्राई शे पास्कल अब दबाण एरकले बीजी पासमा बढ़ भागया क्षेत्रफण केटला क्षेत्रफण ने अंदर केटलू बढ़ लागी रहे उशे तो एना अधारिज्य समुद्र नी सपाटी शे ये 15 डिगरी सेल्सियस द्वारा 15 डिगरी सेल्सियस तापमाने हवानू जो लाक्टा सामान एक वाता वरण दबाण तरीके उडखे शे किला टेम्परेचरे तो 15 डिगरी सेल्सियस तो चलो मित्र पंद़ डिगरी सेल्सियस ना फेर निटमा कन्वर्ट करीने मनने कमेंट बॉक्स ने अंदर कमेंट करो तो हवान लागतो सामान ने जो धक्को हो शे एनने आपने एक पातान दबाण 15 डिग्री सेल्सियस जिन न्यूट्राल छे एना द्वारा लागतू तो जनली शे दबाण लागी रियो छे तो दबाण इटले तो बढ़तीू ये बढ़ केटला एरिया मा लागी रियो छे ख्षेत्र पड तो बढ़ भाग्या ख्षेत्र पड इना अधारित अपने दबाण नू मुल्यां खन करी सक्किये शे तो ये अपने वात करी दबाण नू येसा एकम पासकल शे और इना अधारित आपने जे वात करी एक वातावरण दबाण एक वाताण दबाण बराबर 1.01 गुणे दसनी पासगात पासकल ना मुल्यो शे एक वाताण दबाणने विजू एक बार तरीके पन उडखवाम आवे शे एक वाताण दबाण बराबर एक बार तरीके पन उडखवाम आवे शे खास बाबत नू ध्यान डाकवानू तो दब बढ़ान ना बदा अलग-अलग एकम हो शे अनि आपने चर्चाओ करी विया शे एक वातान दबान बराबर 700 ने साही टौर तरीके पुन ओडखवा महाँआवे शे 700 ने साहीट टोर तो ये पन दबाण नुसूशे मुल्य शे 700 साहीट टोर एटलेच्छू तो 700 साहीट मिलीमीटर था वित्रो नीमी अने टोर ये बनने समान होई शे तो म्यानो मिटर नी अंदर आपने क्याल चे कि जे ब्लड प्रेसर नी उलचाई आपने मापिये शे येकम होच्छे दबाण मापप मांते तो दबाण एटले बीजू सू आल घीदू तो अपने बढ़ भाग्या क्षेत्रफड तो बढ़नों येकम अतो निउटन अने बीजो येकम निउटन पर मिटर स्क्वेयर दबाण नो अन्ये एकम कई होशे न्यूटन पर मेटर स्क्वेर पन दबाण नो एकम था है तो चलो मने दबाण नो पारिमानिक सुत्र पारिमानिक सुत्र मने कॉमेंट बोक्स ने इंदर कॉमेंट करो के दबाण नो पारिमानिक सुत्र सुथाईश हवे मित्रों खास बाब बततु के दबाण ने तापमान हम्मेसा हर हम्मेस एक बिजाना ओपोजिट कारिया करता होईशे जेम वातान ने इंदर जो तापमान वदेशे तो तापमान वद्वाना कारणे हवा पातली थाए तो दबाण गटेश जो तापमान घटे शे जेमके शीला नी अंदर तापमान ओच्छु होए हवा जाडी पने भेजवाड़े एटले एन इंदर मौश्चनू प्रमाण वदारे हो एटले इना काले अपने ओची हवा होए तो आपने ठंडी वदू लागे शे तो वातानी क्रियाओ मों हर हमेसा द लिक्वीड फर्मा फेर हुआ है तो नीचू तापमान ठाए तो वायू नू लिक्वीड मा रूपां तर थाए जिना कननी स्पेस जेशे कणो वच्चनू अवकास गटे अने इंदर मात्रा वदू समाई एटला माटे तापमान घटालो करवामावे दबान वदारो करवामा जेम कि सुको बरफ एटली जेना पड़े घन कार्बन डायोकसेड कई एए शे ता घन कार्बन डायोकसाइड जेने ब्रिजीबास मा अपडे सुको बरफ तरीके उडखे तो सुको बरफ बनाव माटे थाएत पण शो करूँ पड़े शे नीचू टेंप्रेचर हाई परेष यह थी तारा हो हो है कि कोई घ्रफों और मेंस आज अगर दोग जो केंद्राइलू स्टेटमेंट शेका सुरिय ना केंद्र मा को भज उन्चा नपमान अने को भज उन्चा दबान जो जो दबान रिलीस थाई तो केंद्र बलाच थाई परिक्सा माटे खुबज अगत किनी शिमित्रू आवाज अव नवा सेशन साथे फरीसी मड़ीशू त्यां सुझी विद्यार्थी मित्रो रजालिये जैहिन वंदिमात्रम शुबरात्री हर हर महादेव